पेज नंबर 190 खुद को सबसे पहले वेतन दे। खुद पर अनुशासन की ताकत, अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ना करें। आपको इसके पहले मरीन कॉर्प्स या किसी धार्मिक संस्था में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए। इस बात पर का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें, पैसा कमाएँ और उसे फूंक दे। खुद पर अनुशासन की कमी के कारण ही करोड़ों डॉलर की लॉटरी जीतने वाले लोग जल्द ही दिवालिया हो जाते हैं। यह खुद पर अनुशासन की कमी ही है जिससे तनख्वाह बढ़ने पर लोग तत्काल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदेश यात्रा पर निकल जाते हैं। यह कहना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, परंतु सभी कदमों में से इस कदम की विशेषता सबसे कठिन है। अगर यह आप में पहले से ही मौजूद ना हो। मैं तो यह भी कहना चाहूँगा कि खुद पर अनुशासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदाय में बांटता है, अमीर, गरीब और मध्य वर्ग। सीधे तरीके से कहे तो जिन लोगों में आत्मसम्मान कम होता है और जो फाइनेंशियल दबाव में ज़्यादा सहन नहीं कर पाते, वे कभी अमीर नहीं बन सकते हैं। और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं। जैसा मैंने पहले बताया था, मैंने अपने अमीर डैडी से यह सबक सीखा था कि दुनिया आपको इधर उधर धकेलेगी, दुनिया लोगों को इधर उधर धकेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि आप में आंतरिक नियंत्रण और अनुशासन की कमी होती है। जिन लोगों में अतिरिक्त सहनशक्ति की कमी होती है, वे अक्सर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिनमें आत्म अनुशासन होता है। मैं जिन व्यावसायिक कक्षाओं में पढ़ता हूँ, वहाँ मैं लोगों को लगातार यह याद दिलाता हूँ कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान केंद्रित न करें, बल्कि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान केंद्रित करें। अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने के लिए तीन सर्वाधिक महत्वपूर्ण मैनेजमेंट दक्षताएँ होती हैं। पहला, कैश फ्लो का मैनेजमेंट। दूसरा, लोगों का मैनेजमेंट। तीसरा, व्यक्तिगत समय का मैनेजमेंट। मैं यह कहूँगा कि ये तीन दक्षताएँ केवल व्यवसाय शुरू करने वालों के लिए ही नहीं, बल्कि सभी के काम की ही है। ये तीनों आपकी जीवन शैली में महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाती हैं। व्यक्ति के रूप में, परिवार के सदस्य के रूप में, व्यवसाय में, किसी धर्मस्थ संगठन में, शहर या देश में। ये सभी दक्षताएँ आत्म अनुशासन को साधने से बढ़ जाती हैं। मैं खुद को सबसे पहले भुगतान करें सिद्धांत को हल्केपन में नहीं लेता। जॉर्ज क्लासन की पुस्तक the richest man in Babylon में खुद को सबसे पहले भुगतान करे का वक्तव्य सबसे पहले आया था। इस पुस्तक की करोड़ों प्रतियां बिक चुकी हैं, परंतु हालाँकि करोड़ों लोग इस जबरदस्त जुमले को दोहराते हैं, बहुत कम लोग ही इस सलाह का पालन करते हैं। जैसा मैंने कहा है, फाइनेंशियल साक्षरता अंक पढ़ने की योग्यता देती है और अंक कहानी बताते हैं। किसी व्यक्ति के इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट देखकर मैं तत्काल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले भुगतान करें के सिद्धांत का राग अलापते रहते हैं, वे दरअसल इसका कितना पालन करते हैं। एक चित्र हजार शब्दों के बराबर होता है। तो एक बार फिर हम ऐसे लोगों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट की तुलना करें जो खुद को सबसे पहले भुगतान करते हैं और जो ऐसा नहीं करते। वे लोग जो लोग जो खुद को सबसे पहले भुगतान करते हैं, रोजगार, आय, व्यय, टैक्स, किराया, भोजन, संपत्ति, बचत, निवेश, दायित्व। चित्र का अध्ययन करें और देखें कि क्या आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं। इसके लिए कैश फ्लो के समझने की ज़रूरत है, जिससे कहानी बताई जाती है। ज़्यादातर लोग अंक देखते हैं और कहानी को अनदेखा कर देते हैं। अगर आप सचमुच कैश फ्लो की ताकत को समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले पृष्ठ पर दिए गए चित्र में कहाँ गड़बड़ी है और नब्बे फीसदी लोग क्यों ज़िंदगी भर कड़ी मेहनत करते हैं और इसके बाद उन्हें सोशल सिक्योरिटी जैसे सरकारी मदद की ज़रूरत क्यों होती है। क्या आप इसे देख सकते हैं? पिछले पृष्ठ पर दिया हुआ चित्र उस व्यक्ति के काम को दर्शाता है जो खुद का भुगतान सबसे पहले करता है। हर महीने अपने मासिक खर्चों का भुगतान करने से पहले वे अपने संपत्ति वाले कॉलम में पैसे डालता है। हालाँकि करोड़ों लोगों ने क्लासेन की पुस्तक पढ़ी है और खुद को सबसे पहले भुगतान करे का सिद्धांत समझा है, परंतु हकीकत में वे खुद को सबसे आखिर में भुगतान करते हैं। अब मैं आप में से उन लोगों की चीख पुकार सुन सकता हूँ जो अपने बिल्स का भुगतान सबसे पहले करने में गंभीरतापूर्वक विश्वास करते हैं, और मैं यह भी सुन सकता हूँ कि सभी जिम्मेदार लोग अपने बिल समय पर चुकाते हैं। मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं या अपने बिल का भुगतान न करें। मैं सिर्फ यह कहता हूँ कि आप वही करें जो यह पुस्तक आपको सिखाती है, यानी खुद को सबसे पहले पैसा दे। और पिछले पृष्ठ पर दिया गया चित्र इसी सिद्धांत का सही लेखांकन चित्र है, जबकि बाद में आने वाले चित्र पूरी तरह से गलत है। ऐसा व्यक्ति जो हर एक को पहले चुकाता है, आखिर में व्यय, टैक्स, किराया, उसके पास अक्सर भोजन कुछ नहीं बचता। रोजगार, आय, व्यय, टैक्स, किराया, भोजन, संपत्ति, दायित्व। मेरी पत्नी और मेरे पास कई बुक कीपर्स, अकाउंटेंट्स और बैंकर हैं, जिन्हें शुरू में हमारे इस खुद को सबसे पहले पैसा दे सिद्धांत से बहुत बड़ी समस्या होती थी। इसका कारण यह है कि यह फाइनेंशियल प्रोफेशनल भी दरअसल वही करते हैं जो कि जनता करती है, यानी खुद को सबसे आखिर में पैसा देते हैं। वे बाकी लोगों को सबसे पहले पैसा देते हैं। मेरे जीवन में ऐसे महीनों महीने भी आए जब किन्हीं कारणों से मेरा कैश फ्लो मेरे बिल से काफ़ी कम रहा है। फिर भी मैंने खुद को ही सबसे पहले पैसा दिया है। मेरे अकाउंटेंट और बुक कीपर्स चीखने लगे, वे आपके पीछे पड़ जाएंगे, आपको जेल भी हो सकती है, आप अपने क्रेडिट रेटिंग बिगाड़ लेंगे, वे लोग बिजली काट देंगे। मैंने फिर भी सबसे पहले खुद को ही पैसा दिया। आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि the richest man in Babylon की कहानी इसी बारे में है, खुद पर अनुशासन की ताकत और आंतरिक सहन शक्ति के बारे में। इसे बोलचाल की भाषा में गुर्दे की भी कह सकते हैं। जैसे मेरे अमीर डैडी ने मेरी नौकरी के पहले माह में मुझे बताया था कि ज़्यादातर लोग दुनिया की ठोकरें सहन करते रहते हैं। पैसा वसूलने वाला आता है और आप या तो पैसे चुकाओ, वरना तो आप उसे पैसे दे देते हैं और खुद को पैसा नहीं देते हैं। एक सेल्स वर्कर कहता है, आप इसे अपने चार्ज कार्ड में डाल दें। आपका रियल स्टेट एजेंट आपसे कहता है, आगे बढ़े चलो, घर खरीदने पर सरकार आपको टैक्स में छूट देती है। पूरी पुस्तक दरअसल इसी बारे में है। आपने धारा के विरुद्ध जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए। हो सकता है कि आप कमज़ोर ना हो, परंतु जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का हौसला पस्त होने लगता है। मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार बने। मुझ पर ज़्यादा कर्ज नहीं है, क्रेडिट कार्ड का कर्ज भी नहीं, और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ। मैं अपनी आय को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इसे सरकार को नहीं देना चाहता। इसलिए आप में से जिन लोगों ने the secrets of the rich नाम का वीडियो देखा होगा, उन्हें मैं यह बता दूँ कि मेरे आय नैवेद नेवादा के कॉरपोरेशन के जरिए मेरी संपत्ति वाले कॉलम में आती है। अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती। हालांकि मैं अपने बिल का भुगतान <clears throat> सबसे आखिर में करता हूँ, परंतु मुझमें इतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुश्किल में नहीं फंसता हूँ। मैं कंज्यूमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ। मेरे पास इतने दायित्व हैं जो 99 फीसदी लोगों से ज़्यादा हैं, परंतु उनका भुगतान मैं नहीं करता हूँ, बल्कि दूसरे लोग मेरे देनदारियों को चुकाते हैं। वे मेरे किराएदार कहलाते हैं, जो खुद को पैसा देने से पहला नियम यह है कि कभी कर्ज में मत फंसो। हालांकि मैं अपने वित्त का भुगतान सबसे आखिर में करता हूँ, परंतु मैं केवल कुछ महत्वहीन वित्त ही बचाकर रखता हूँ। दूसरी बात यह कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है, तब भी मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ। मैं कर्ज देने वालों और सरकार को चीखने देता हूँ। जब वे कठोर होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि वे लोग मुझ पर एक एहसान कर रहे हैं, वे मुझे प्रेरित कर रहे हैं कि मैं जाऊं और ज़्यादा पैसे कमाऊं। तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूं, उस पैसे को निवेश करता हूं और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूं। मैं वैसे आम तौर पर उन्हें सही समय पर भुगतान कर देता हूं। मेरी पत्नी और मेरी साख बहुत अच्छी है। हम केवल दबाव में नहीं आते और कर्ज उतारने के लिए अपनी बचत का इस्तेमाल नहीं करते, ना ही उसके लिए अपने स्टॉक को बेचते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है। तो जवाब यह है, ऐसे बड़े कर्ज में ना फंसे जिसका भुगतान आपको करना हो। अपने खर्चों को सीमित रखें। अपनी संपत्ति को सबसे पहले बनाएं, फिर बड़ा घर या शानदार कार खरीदें। चूहा दौड़ में फंसना फंसे रहना समझदारी नहीं है। जब आपके पास पैसे कम हो तो दबाव को बढ़ने दें और अपनी बचत या निवेश को खर्च ना करें। उस दबाव को अपनी फाइनेंशियल प्रतिभा को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप ज़्यादा पैसे कमाने और बिल्स का भुगतान करने के नए तरीकों के बारे में सोच सकें। इससे ज़्यादा पैसे कमाने की आपकी योग्यता भी बढ़ेगी और आपका फाइनेंशियल बुद्धि भी ज़्यादा विकसित होगा।
मैं कई बार फाइनेंशियल भट्टी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ज़्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है कि मेरी संपत्ति वाले कॉलम को कोई नुकसान ना पहुँचे। मेरा बुक कीपर चीखने लगा और बचाव के लिए छुप गया, परंतु मैं उस तरह का सिपाही था जो किला की रक्षा के लिए लड़ रहा था। गरीब लोगों की आदतें भी गरीब होती हैं। एक आम बुरी आदत है बचत में से पैसा निकाल लेना। अमीर लोग जानते हैं कि बचत को ज़्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ना कि बिलों का भुगतान करने के लिए। मैं जानता हूँ कि यह एक कठोर जान पड़ता है, परंतु जैसा मैंने कहा है, अगर आप अंदर से कठोर नहीं हैं तो दुनिया आपको इधर उधर धकेलेगी। अगर आप आर्थिक दबाव पसंद ना करते हो तो एक ऐसा फार्मूला खोज लें जो आपके लिए कारगर साबित हो। एक अच्छा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए, पैसे को बैंक में रखा जाए, ज़्यादा इनकम टैक्स चुकाया जाए, सुरक्षित म्यूचुअल फंड खरीदे जाए और औसत बने रहने की कसम खाई जाए। परंतु यह खुद को सबसे पहले भुगतान करे के सिद्धांत का उल्लंघन करता है। यह नियम आत्म बलिदान या आर्थिक संन्यास को प्रोत्साहन नहीं करता। इसका मतलब यह नहीं कि खुद को सबसे पहले पैसे देने के बाद भूखे मरो। जिंदगी मौज मस्ती के लिए है। अगर आप अपनी फाइनेंशियल प्रतिभा को जागृत कर लेंगे तो आपके पास जीवन के सभी सुख हो सकते हैं। आप अमीर बन सकते हैं और आप बिल चुका सकते हैं और इस प्रक्रिया में ज़िंदगी अच्छी भी जी जी सकते हैं और यही फाइनेंशियल बुद्धि कहलाती है। छठा, अपने ब्रोकर को अच्छा पैसा दे। अच्छी सलाह की शक्ति मैं अक्सर देखता हूँ कि लोग अपने घर के सामने एक पट्टी टैग देते हैं, मालिक बेचना चाहते हैं, या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिस्काउंट ब्रोकर्स होने का दावा करते हैं। मेरे अमीर डैडी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है। मैं इस बात पे भरोसा करते थे कि प्रोफेशनल को अच्छा भुगतान किया जाए और मैंने भी उसी सिद्धांत को अपनाया है। आज मेरे पास महँगे वकील, अकाउंटेंट, रियल एस्टेट ब्रोकर्स और स्टॉक ब्रोकर्स हैं। क्यों? क्योंकि अगर और मेरा मेरा सचमुच मानना है, अगर लोग प्रोफेशनल हैं तो उनकी सेवाओं से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएँगे, आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएँगे। हम सूचना के युग में रह रहे हैं। सूचना बेशकीमती है। एक अच्छा ब्रोकर आपको सूचना तो देगा ही, आपको शिक्षित करने के लिए समय भी देगा। मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने को इच्छुक हैं। कुछ ने मुझे सिखाया है जब मेरे पास बहुत कम पैसे था या बिल्कुल भी पैसा नहीं था, और मैं आज भी उनके साथ हूँ। मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूँ वह मेरे द्वारा उनकी सूचना से कमाए गए धन का बहुत छोटा हिस्सा होता है। मैं इसे पसंद करता हूँ। जब मेरा रियल एस्टेट ब्रोकर या स्टेट ब्रोकर बहुत पैसा कमाता है, क्योंकि उसका आम तौर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है। एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसा कमाने की जानकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है। जैसे उस समय जब मैंने खाली ज़मीन के टुकड़े को 9000 डॉलर में ख़रीदा और तत्काल इसे 25000 डॉलर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्द से कार खरीद सकूँ। ब्रोकर आपके बाजार की आंख और कान है। वे हर रोज़ वहाँ जाते हैं और इसलिए मेरी वहाँ कोई ज़रूरत नहीं होती। मैं उसके बजाय गोल्फ खेल सकता हूँ। इसके अलावा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती। मैं कुछ पैसा बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों ख़राब करूँ, जबकि इस समय मैं ज़्यादा पैसे कमाने या अतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ। मुझे यह बहुत मज़ेदार लगता है कि इतने ज़्यादा गरीब और मध्यवर्गीय लोग रेस्टोरेंट में ख़राब सर्विस के बावजूद 15 से 20 फ़ीसदी टिप देते हैं और ब्रोकर को तीन से सात फ़ीसदी देने में आनाकानी और शिकायत करते हैं। वे खर्च वाले कॉलम के लोग को टिप देते हैं और संपत्ति वाले कॉलम के लोग को टिप देने से कतराते हैं। यह आर्थिक समझदारी नहीं है। सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते। दुर्भाग्य से ज़्यादातर ब्रोकर सेल्समैन होते हैं। मैं तो यह कहूँगा कि रियल एस्टेट के सेल्समैन सबसे बुरे होते हैं। वे बेचते हैं, परंतु उनके पास खुद बहुत कम या बिल्कुल भी रियल एस्टेट नहीं होता है। घर बेचने वाले ब्रोकर और निवेश बेचने वाले ब्रोकर भी बहुत, में बहुत बड़ा अंतर होता है और यह स्टॉक बॉन्ड, म्यूचुअल फंड और बीमा ब्रोकर के बारे में भी सही है, जो खुद को फाइनेंशियल प्लानर कहते हैं। परिकथा की ही तरह आप एक राजकुमार खोजने के लिए बहुत से मेंढकों को चूमते हैं। पुरानी कहावत को याद कीजिए, अगर आपको एनसाइक्लोपीडिया की ज़रूरत हो तो एनसाइक्लोपीडिया बेचने वाले से ना पूछे। जब मैं किसी प्रोफेशनल का इंटरव्यू लेता हूँ तो मैं पहले यह पता करता हूँ कि उसके पास खुद कितनी व्यक्तिगत प्रॉपर्टी या स्टॉक है और वह कितना फ़ीसदी टैक्स दे रहा है। यही मेरे टैक्स अटॉर्नी और मेरे अकाउंटेंट के बारे में भी करता हूँ। मेरे पास एक अकाउंटेंट है जो अपने काम से काम रखता है। उसका पेशा हालाँकि अकाउंटिंग है, परंतु उसका काम रियल एस्टेट है। मेरे पास एक अकाउंटेंट था जो एक छोटा बिजनेस अकाउंटेंट था, परंतु उसके पास रियल एस्टेट बिल्कुल नहीं था। मैंने अकाउंटेंट बदल लिया क्योंकि हम एक व्यवसाय को प्रेम नहीं करते हैं। ऐसा ब्रोकर खोजें जो आपके सर्वश्रेष्ठ हितों को ध्यान में रखता है। कोई ब्रोकर आपको शिक्षित करने के लिए समय निकाल लेगा और वे आपके द्वारा खोजी गई सर्वश्रेष्ठ संपत्ति साबित हो सकता है। बस उदार रहें और वे भी आपके प्रति उदार रहेंगे। अगर आप उनके कमीशन में कटौती करने के बारे में भी सोचते रहेंगे तो आपके आसपास क्यों रहना चाहेंगे? वह विशुद्ध और आसान सा तर्क है। जैसा मैंने पहले कहा था कि मैनेजमेंट की दक्षताओं में से एक लोगों का मैनेजमेंट है। कई लोग केवल ऐसे लोगों को मैनेज कर पाते हैं जो उनसे कम स्टार स्मार्ट हो और जिन पर उनकी सत्ता हो। जैसे किसी ऑफिस में अधीन, अधीनस्थ कई दोयम दर्जे के मैनेजर्स दोयम दर्जे के मैनेजर्स ही बने रहेंगे और उन्हें कभी तरक्की नहीं मिलेगी क्योंकि वे यह नहीं जानते कि नीचे वाले के साथ काम किया जाता है, परंतु ये यही नहीं जानते कि ऊपर वालों के साथ कैसे काम किया जाता है। असली दक्षता है किसी तकनीकी क्षेत्र में अपने से श्रेष्ठ और ज़्यादा स्मार्ट व्यक्तियों को मैनेज करना और उन्हें अच्छा पैसा देना। इसीलिए कंपनियों में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है, आपके पास भी होना चाहिए और यह फाइनेंशियल समझदारी है। सेवन, इंडियन दाता बने। यह बिना कुछ दिए पाने की ताकत है। जब अमेरिका में गोरे लोग गए तो उन्हें अमेरिकी इंडियंस की सांस्कृतिक परंपरा से झटका लगा। उदाहरण के तौर पर अगर किसी गोरे आदमी को ठंड लगती है तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे। श्वेत प्रवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगते थे तो उन्हें बहुत बुरा लगता था। इंडियंस को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि श्वेत प्रवासी कंबल वापस नहीं करना चाहते थे। इस पर इंडियन दाता वाक्यांश पैदा हुआ। वहाँ एक छोटी सी सांस्कृतिक नासमझी के कारण। संपत्ति के कॉलम में दुनिया में इंडियन दाता बनना दौलत के लिए सब बहुत ज़रूरी है। परिष्कृत निवेशक का पहला सवाल यह होता है कि मेरे पास मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापस मिल जाएगा। वे यह भी जानना चाहते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है, इसलिए निवेश पर वापसी इतनी महत्वपूर्ण है। उदाहरण के तौर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जो मेरे घर से थोड़ी दूर पर था। बैंक साठ हज़ार डॉलर चाहती थी और मैंने पचास हज़ार डॉलर की बोली लगाई, तो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्वीकार कर ली क्योंकि बोली के साथ पचास हज़ार डॉलर का चेक भी लगा हुआ था। उन्होंने यह महसूस किया कि मैं गंभीर था। ज़्यादातर निवेशक यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा फंसा नहीं रहे थे? क्या इस पर लोन लेना ज़्यादा बेहतर नहीं होता? इसका जवाब है, इस मामले में बिल्कुल नहीं। मेरी निवेश कंपनी जाड़े के महीने में इसे वैकेशनल रेंटल के रूप में इस्तेमाल करती है। जब प्रवासी पक्षी एरिजोना में आते हैं और इसे चार महीनों के लिए ढाई हज़ार डॉलर किराए पर देते हैं, बाकी के आठ महीने में इसका किराया केवल एक हज़ार डॉलर होता है। मेरे पास लगभग तीन साल में वापस आ गया था। अब मैं इस संपत्ति का मालिक हूँ जो हर महीने मेरी आमदनी बढ़ाती रहती थी। यही स्टॉक के बारे में भी किया जाता है। प्रायः मेरा ब्रोकर मुझे सलाह देता है कि किस कंपनी के स्टॉक में काफ़ी पैसा लगाऊं, क्योंकि उसके विचार से यह कंपनी कोई ऐसा कदम उठाने वाली है जिससे उसका शेयर में तेज़ी आ जाएगी, जैसे कई नया कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है। मैं अपने पैसे को एक हफ्ते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ। जब शेयरों की कीमत बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल धनराशि को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चढ़ाव से बेफिक्र हो जाता हूँ, क्योंकि मेरी मूल रकम वापस आ चुकी है और दूसरी संपत्ति पर काम करने के लिए तैयार है। इस तरह मेरा पैसा जाता है और फिर बाहर आ जाता है और मैं ऐसी संपत्ति का मालिक बन जाता हूँ जो एक तरह से मुझे मुफ्त में मिला है। यह सच है कि मैंने कई मौके पर पैसे खोया भी है, परंतु मैं उतने ही पैसों से खेल खेलता हूँ जितने का नुकसान मैं सहन कर सकता। मैं कहूँगा कि औसत दस निवेशों पर मुझे दो या तीन में से बहुत फ़ायदा होता है, जबकि पाँच या छः में कोई लाभ हानि नहीं होता। मैं दो या तीन में घाटा भी खाता हूँ, परंतु मैं अपने नुकसान को उसी पैसे तक सीमित रखता हूँ जो मेरे पास उस समय होते हैं। जो लोग जोखिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसों को बैंक में रख देते हैं और दीर्घकाल में उनकी बचत कुछ नहीं हो से बेहतर ही होती है, परंतु आपको अपना पैसा वापस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज़्यादातर मामलों में तो आपके इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता। पहले तो वे टोस्टर दिया जाते थे, परंतु आजकल ऐसे बिरले ही होते हैं।
मेरे हर निवेश पर एक ना एक चीज़ मुफ्त होती है। एक छोटा रियल एस्टेट, एक मिनी स्टोरेज, खाली ज़मीन का टुकड़ा, एक स्टॉक शेयर्स या ऑफिस बिल्डिंग। और जोखिम सीमित भी होना चाहिए। इस विषय पर इतनी ज़्यादा पुस्तकें लिखी जा चुकी हैं कि मैं इसमें नहीं जाना चाहूँगा। मैकडोनल्ड मैकडोनल्ड के मशहूर रे क्रॉकर हैमबर्गर फ्रेंचाइजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैमबर्गर से प्यार था, बल्कि इसलिए क्योंकि उन्हें इस फ्रेंचाइजी के साथ आने वाले रियल एस्टेट मुफ्त मिलता था। वे समझदार निवेशकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। आपका पैसा वापस मिल जाने पर आपके पास क्या संपत्ति आती है, यह भी महत्वपूर्ण है। यही फाइनेंशियल समझदारी है। आठवां, संपत्ति से विलासिता की चीज़ें खरीदी जाती हैं। केंद्रित करने की शक्ति। मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चीला था और उसकी जेब में ऐसा लगता था कि जैसे छेद हो गया है। सोलह साल की उम्र में स्वाभाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी। बहाना यह था कि सभी दोस्तों के मम्मी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है। यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकालकर नगद कार खरीदना चाहता था। ऐसे समय में डैडी ने मुझसे सलाह मांगी, आप क्या सोचते हैं, मुझे उसे ऐसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूं? इसके जवाब में मैंने कहा, कुछ समय के लिए तो ठीक है, परंतु लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे? क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सिखाने के लिए प्रेरित कर सकते हैं? अचानक उसके दिमाग की बत्तियां जल गई और वह तुरंत ही घर चल पड़ा। दो महीने बाद मुझे वह दोस्त मिला। क्या तुम्हारे बेटे ने अपनी नई कार मिल गई? मैंने पूछा। नहीं, उसे नहीं मिली, परंतु मैं गया और उसे कार के लिए तीन हज़ार डॉलर दे दिए। मैंने उससे कहा कि यह अपने कॉलेज के पैसे के बजाय मेरे पैसे का उपयोग करे। मैंने कहा, यह उसकी उदारता है। नहीं, उस पैसे के साथ एक शर्त भी जुड़ी है। मैंने अब आपकी सलाह मान ली और उसकी कार खरीदने की प्रबल इच्छा के साथ सीखने की शर्त भी रखी। शर्त क्या है? मैंने पूछा। पहले तो हमने आपके कैश मतो गेम का सहारा लिया। हमने इसे खेलते हुए पैसे की समझदारी के इस्तेमाल पर एक लंबा विचार विमर्श किया। फिर मैंने उसे वॉल स्ट्रीट जर्नल की सदस्यता दिलवा दी और स्टॉक मार्केट में कुछ पुस्तकें भी दिलवाई। फिर दिक्कत कहाँ थी? मैंने उससे कहा कि तीन हज़ार डॉलर उसके हैं, परंतु वह इससे सीधे कार नहीं खरीद सकता था। वह इससे स्टॉक खरीद कर बेच सकता है और खुद का ब्रोकर ढूंढ सकता है, और एक बार वह तीन हज़ार डॉलर के छः हज़ार डॉलर बना लेता है तो अपनी कार खरीद सकता है और बाकी के तीन हज़ार डॉलर उसके कॉलेज के फंड में जाएंगे। मैंने पूछा, और इसका परिणाम क्या मिला? वह शुरुआत में किस्मत वाला रहा, परंतु कुछ दिनों बाद उसने अपने मुनाफे की सारी रकम गंवा दी। तब वह सचमुच रुचि लेने लगा। आज चाहे वह दो हज़ार डॉलर के घाटे में है, परंतु उसकी रुचि बढ़ गई है। उसने मेरे द्वारा खरीदी सारी पुस्तकें पढ़ डाली और वह आज और ज़्यादा पुस्तकें की खोज में पुस्तकालय में भी गया था। वह मन लगाकर वॉल स्ट्रीट जर्नल पढ़ता है, सूचकों पर नज़र रखता है और एम टी वी के बजाय सी एन बी सी देखता है। उसके पास केवल एक हज़ार डॉलर बचे हैं, परंतु उसकी रुचि और ज्ञान आसमान को छू रहे हैं। वह जानता है कि अगर वह इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो साल तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा, परंतु उसे उसकी कोई खास चिंता नहीं है। अब उसे कार हासिल करने से ज़्यादा रुचि नहीं है, क्योंकि उसे यह एक खेल मिल गया है जिससे उसे ज़्यादा आनंद मिलता है। क्या होगा अगर सारा पैसा हार जाता, मैंने पूछा। जब होगा तब देखा जाएगा। मैं तो चाहूँगा कि वह अभी सारा पैसा हार जाए इसके हार जाए बजाय इसके कि वह अपनी सारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे। और इसके अलावा मैं तो यह मानूँगा कि उसकी शिक्षा पर खर्च किए गए यह सर्वश्रेष्ठ तीन हज़ार डॉलर थे। जो वह सीख रहा है वह ज़िंदगी भर उसके काम आएगा और पैसे की ताकत का सम्मान करना भी सीख गया है। मुझे लगता है कि अब उसकी जेब का छेद बंद हो चुका है। जैसा मैंने खुद को सबसे पहले भुगतान करे वाले खंड में कहा था कि अगर कोई व्यक्ति आत्म अनुशासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेहतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिश ना करे। सैद्धांतिक हिसाब से संपत्ति वाले कॉलम से कैश फ्लो विकसित करने की प्रक्रिया आसान नजर आती है, परंतु इसमें पैसे को दिशा देने की मानसिक सहनशक्ति की ज़रूरत होती है, जो मुश्किल साबित होती है। बाहरी आकर्षणों और प्रलोभनों के कारण आज की खरीदारी की दुनिया में यह सब ज़्यादा आसान हो चला है। पैसे को पूरा उड़ा ही दिया जाए। कमज़ोर मानसिक शक्ति के कारण ही वह पैसा सबसे कम प्रतिरोध वाले रास्ते में बह जाता है। यही गरीबी और आर्थिक संघर्ष का कारण है। मैंने फाइनेंशियल समझदारी का यह आंकड़े के उदाहरण इसलिए देता कि पैसे से ज़्यादा पैसे कमाने की योग्यता को जाना जा सके। अगर हम सौ लोगों को साल में साल के शुरू में दस हज़ार डॉलर दे दे तो साल के अंत में क्या होगा? अस्सी के पास कुछ नहीं बचेगा। वास्तव में कई तो ज़्यादा कर्ज में दबे होंगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रिज, टीवी, वीसीआर या छुट्टियों के लिए नगद पैसे दे दिए होंगे। सोलह ने से दस हज़ार डॉलर को पाँच से दस फीसदी बढ़ाया होगा। चार ने इसे बीस हज़ार डॉलर या लाखों डॉलर तक बढ़ाया होगा। हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें। मेरे विचार में यह सीखना भी महत्वपूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाता है। मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता की वस्तुओं से प्रेम करता हूँ। अंतर यह है कि कई लोग इस अपनी विलासिता को कर्ज लेकर खरीदते हैं। यह पड़ोसियों से प्रतियोगिता करने का जाल है। जब मैं कार खरीदने जा चाहता हूँ तब आसान रास्ता यही है कि मैं अपने बैंकर को बुलाकर लोन ले लेता, परंतु मैंने दायित्व वाले कॉलम को बढ़ाने के बजाय संपत्ति वाले कॉलम पर ध्यान केंद्रित किया। अब तो मुझे आदत पड़ चुकी है कि मैं अपने खर्च की इच्छा से प्रेरित होता हूँ कि किस तरह उसके लिए अतिरिक्त पैसा जुटा सकूँ। आजकल प्रायः हम अपनी मनचाही चीज़ों को खरीदने के लिए खर्च कर्ज लेने पर ध्यान केंद्रित करते हैं और पैसा बनाने पर ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं। यह रास्ता कुछ समय के लिए तो आसान है, परंतु लंबे समय में यह बहुत मुश्किल साबित होता है। यह एक ऐसी बुरी आदत है जो हमें इंसानों के रूप में और राष्ट्र के रूप में भी है। याद रखें, आसान रास्ते अक्सर मुश्किल बन जाते हैं और मुश्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं।
जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रियजनों को पैसे के शासक के रूप में प्रशिक्षित कर लेंगे, उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। पैसा बहुत बड़ी ताकत है। दुर्भाग्य से लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। अगर आप में पैसे की समझ कम है तो पैसा आपके ऊपर राज करेगा। यह आपसे ज़्यादा स्मार्ट होगा। अगर पैसा आपसे ज़्यादा स्मार्ट बन जाएगा तो आप इसके लिए ज़िंदगी भर काम करते रहेंगे। पैसे के ऊपर शासन करने के लिए आपको इससे ज़्यादा स्मार्ट बनना होगा। फिर पैसा वही करेगा जो आप इसे कहेंगे। यह आपकी आज्ञा का पालन करेगा। आपके गुलाम होने के बजाय आप इसके मालिक होंगे। यही आर्थिक समझदारी है। नौवां, नायकों की ज़रूरत, मिथक की ताकत। जब मैं छोटा था तब मैं Willie Mays, Hank Aaron, Yogi Berra का बहुत बड़ा प्रशंसक था। वे मेरे आदर्श थे। लिटिल लीग खेल रहे बच्चों के रूप में मैं उनकी तरह होना चाहता था। मैंने उनके बेसबॉल कार्ड भी सहेज कर रखे थे। मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाहता था। मैं उनके बारे में सभी आंकड़े जानता था। उनके बैटिंग के औसत, उनको मिलने वाली धनराशि और वे किस तरह बड़े हुए, सब कुछ। मैं सब कुछ इसलिए जानना चाहता था क्योंकि मैं उनका, उनके जैसा बनना चाहता था। नौ या दस साल की उम्र में मैं जब बेसबॉल खेलने के लिए मैदान पर जाता था तो मैं नहीं जानता था, बल्कि मेरे रूप में योगी या हैंक मैदान पर उतरते थे। यह सीखने के सबसे सशक्त तरीकों में से एक है, जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं। हम अपने नायकों को खो देते हैं। हम अपने नौसिखिएपन को खो देते हैं। आज मैं अपने घर के पास छोटे बच्चे के बास्केटबॉल खेलते देखता हूँ। कोर्ट पर वे छोटे जॉनी नहीं होते, वे तो माइकल जॉर्डन, सर चार्ल्स या क्लाइड होते हैं। आदर्श नायकों की नकल करना ज्ञान प्राप्त करने की का सच्चा और सशक्त तरीका है और इसलिए जब ओजे सिम्पसन की तरह का नायक बदनाम होता है तो इतनी चीख पुकार मचती है। यह किसी अदालती कार्रवाई से ज़्यादा होती है। यह एक आदर्श नायक को खो देना होता है। एक ऐसा व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बचपन से संजोए थे और वे उसकी पूजा करते थे। अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी से निकालना पड़ता है। जब मैं बड़ा हो गया तो मेरे आदर्श नायक बदल गए। मेरे गोल्फ के hero Peter Jacobson, Fred Couples और टाइगर वुड्स मैं अपने शॉट की नकल करता हूँ और उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ। मेरे आदर्श नायकों में Donald Trump, Warren Buffett, Peter Lynch, George Soros और जिम रॉजर्स भी हैं। बड़ा होने के बाद मैं उनके आंकड़ों उसी को उसी तरह जानता हूँ जिस तरह की अपने बचपन में बेसबॉल हीरोज़ के आंकड़े जानता था। मैं अनुसरण करता हूँ जब वॉरेन बुफे निवेश करते हैं और जब बाजार के बारे में उनके नज़रिए के बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ। मैं पीटर लिंच की पुस्तक भी इसलिए पढ़ता हूँ ताकि स्टॉक चुनने की उनकी तकनीक को समझ सकूँ और मैं डोनाल्ड ट्रंप के बारे में भी इसलिए पढ़ता हूँ ताकि यह जान सकूँ कि वे किस तरह सौदा करते हैं। जिस तरह मैदान पर बेसबॉल की तरह बैटिंग करते जाते समय मैं खुद को भूमिका में नहीं था, उसी तरह जब मैं बाजार में उतरा था उतरा हूँ या कोई सौदा करता हूँ तो मैं अवचेतना रूप से ट्रंप की बहादुरी का अभिनय करता हूँ, या जब मैं किसी प्रवृत्ति का विश्लेषण करता हूँ तो मैं उसे इस तरह देखता हूँ जैसे पीटर लिंच यह काम कर रहे हों। आदर्श नायक होने से हम उसकी कच्ची प्रतिभा के वृहत स्रोतन का दोहन करते हैं, परंतु आदर्श नायक हमें प्रेरित करने के लिए भी ज़्यादा काम करते हैं। वे चीज़ों को ज़्यादा आसान बना देते हैं। चीज़ें आसान दिखने के कारण हम भी उन्हीं की तरह बनना चाहते हैं। अगर वे ऐसा कर सकते तो मैं भी यही कर सकता हूँ। जब निवेश की बात आती है तो ज़्यादातर लोग इसे बहुत कठिन समझते हैं। इसके बजाय उन्हें आदर्श नायकों की तलाश करनी चाहिए जो इसे आसान बना देते हैं। दसवां, सिखाओ और आपको हासिल होगा। देने की शक्ति। मेरे दोनों डैडी शिक्षक थे। मेरे अमीर डैडी ने मुझे ऐसा सबक सिखाया जो मेरे साथ ज़िंदगी भर चल रहा है, और वह सबक था परोपकार करना या देना। मेरे पढ़े लिखे डैडी ने अपने समय और ज्ञान के द्वारा दूसरों को बहुत दिया, परंतु शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो। जैसा मैं बता चुका हूँ, वे सामान्यतः कहा करते थे कि वे तभी देंगे जब उनके पास कुछ अतिरिक्त धन होगा, और उनके पास कभी भी अतिरिक्त अतिरिक्त धन नहीं होता था। मेरे अमीर डैडी ने पैसा भी दिया और शिक्षा भी। वे देने के सिद्धांत में पक्का यकीन रखते थे। अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको पहले देने की ज़रूरत है। वे हमेशा कहा करते थे। जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपने चर्च या पसंदीदा धर्मा धर्मार्थ संस्थानों को दान देते थे। अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वह विचार यही होगा, जब भी आपको किसी चीज़ की कमी या ज़रूरत महसूस हो तो पहले उस चीज़ को दे दें, बाद में वह बाल्टियों में भरकर आपके पास लौट आएगी। यह पैसा, मुस्कुराहट, प्रेम, दोस्ती सभी के बारे में है। मैं जानता हूँ कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं करना चाह, चाहेगा, परंतु मैंने ऐसा किया है। उससे इसके फ़ायदे भी उठाए हैं। मैं विश्वास करता हूँ कि आदान प्रदान का सिद्धांत सही है, इसलिए मैं वही चीज़ देता हूँ जो मैं पाना चाहता हूँ। मुझे पैसा चाहिए, इसलिए मैं पैसा देता हूँ। यह कई गुना होकर मेरे पास वापस आ जाता है। मैं बिक्री बढ़ाना चाहता हूँ, इसलिए मैं किसी और व्यक्ति के साथ कुछ बेचने में मदद कर देता हूँ और मेरी बिक्री बिक्री बढ़ जाती है। मैं संपर्क बढ़ाना चाहता हूँ और मैं किसी और की संपर्क बढ़ाने में मदद कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे भी संपर्क बढ़ जाते हैं। मैंने सालों पहले एक कहावत सुनी थी, ईश्वर को कुछ नहीं चाहिए पर इंसानों को देना चाहिए। मेरे अमीर डैडी अक्सर कहा करते थे, गरीब लोग अमीरों से ज़्यादा लालची होते हैं। उन्होंने इसे समझते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह व्यक्ति दूसरों द्वारा चाही गई कुछ चीज़ें दे रहा है। मेरे जमी जीवन में, मेरे तमाम वर्षों में जब भी मैंने पैसे की कमी या ज़रूरत महसूस की तो मैंने पहले ही अपने दिल को टटोला कि मैं क्या चाहता हूँ और फिर इन्हें देने का फैसला किया, और जब मैंने दिया तो यह हमेशा मेरे पास लौट कर आया है। यह मुझे उस व्यक्ति की कहानी याद दिलाता है जो जाड़े की ठंड रात में लकड़ियाँ लेकर बैठा है और पास में ही धीमे धीमे।
जल रहे चूल्हे पर चिल्ला रहा है, जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकड़ियाँ अंदर डाल डालूँगा। और जब मैं जब पैसे, प्रेम, सुख, बिक्री और संपर्क की बात आती है तो हर व्यक्ति को यही याद रखना की ज़रूरत है कि आप जो चाहते हैं पहले आप उसे दे दें। यह कोई गुनाह होकर आपके पास लौट आएगा। बहुधा केवल वही सोचने की प्रक्रिया से ही कि मैं क्या चाहता हूँ और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूँ। मेरे अंदर उदारता का ज्वार आने लगता है। जब भी मैं यह देखता हूँ कि लोग मेरी तरफ देखकर नहीं मुस्कुरा रहे हैं तो मैं आराम से मुस्कुराना और हेलो करना शुरू कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे पास अचानक बहुत सारे मुस्कुराने वाले लोग जमा हो जाते हैं। यह सच है कि आपकी दुनिया आपका दर्पण है, तो इसलिए मैं कहता हूँ सिखाओ और आपको मिलेगा। मैंने पाया है कि सिखाने वाले ही जितनी गंभीरता से जितना ज़्यादा सिखाते हैं, मैं भी उतना ही ज़्यादा सिखाता हूँ। अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाहते हैं तो इसे किसी और को भी सिखाएं। ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचार और फार्मूला की बाढ़ आ जाएगी। ऐसे भी समय आए जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लौटा या मुझे नहीं मिला, वह मैं नहीं चाहता था, परंतु करीबी जांच और आत्म अवलोकन से मुझे पता चला कि उन मामलों में मैंने देने के लिए नहीं दे रहा था, बल्कि पाने के लिए दे रहा था। मेरे डैडी ने शिक्षकों को सिखाया और वे मास्टर टीचर बन गए। मेरे अमीर डैडी ने युवा लोगों को अपने बिजनेस करने का तरीका सिखाया। मैं पीछे पलट कर देखता हूँ कि यह सिखाने वाले की अपने ज्ञान के प्रति उदारता ही थी जिसके कारण वे ज़्यादा स्मार्ट बन गए। इस दुनिया में ऐसी ताकतें हैं जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट हैं। आप वहाँ खुद अपने दम पर पहुँच सकते हैं, परंतु उन ताकतों की मदद से वहाँ पहुँचना बहुत ज़्यादा आसान होता है। आपको बस इतना ही करना होगा कि आप उदार हो और वे ताकतें आपके प्रति उदार होंगी।